Dark Harvest film समीक्षा। Dark Harvest एक 2023 अमेरिकी फंतासी HORROR film है, जो David Slade द्वारा निर्देशित और Michael Gilio द्वारा लिखित है, जो Norman Partridge के इसी नाम के 2006 के उपन्यास पर आधारित है। इसमें Casey Likes, E'myri Crutchfield, Dustin Ceithamer, Elizabeth Reaser और Jeremy Davies जैसे कलाकार हैं। 13 अक्टूबर को डिजिटल रूप से रिलीज होने से पहले Dark Harvest को 11 अक्टूबर 2023 को एक दिन के लिए चुनिंदा अलामो ड्राफ्ट हाउस सिनेमा थिएटरों में विशेष रूप से रिलीज किया गया था। उन्नीस सौ बासठ में एक छोटे से ग्रामीण शहर के किशोर लड़के वार्षिक हैलोवीन रन में प्रतिस्पर्धा करते हैं। उन्हें सॉटूथ जैक नामक एक घातक अलौकिक प्राणी को आधी रात से पहले चर्च तक पहुंचने से रोकना होगा। इस साल जिम शेपर्ड ने जीव को मार डाला और लड़कों को उसके कैंडी के अंदरूनी हिस्से पर दावत देने के लिए प्रेरित किया और हार्वेस्टर्स गिल्ड से पच्चीस हजार डॉलर और एक नया शेवरले कार्वेट जीता। जैसे ही शहर जश्न मनाता है, जिम अपने छोटे भाई रिची को अलविदा कहता है और एक नए जीवन की ओर चला जाता है। एक साल बाद ऑफिसर रिक्स ने लड़कों को दौड़ के बारे में व्याख्यान दिया। केवल रिची को छूट है क्योंकि उसका परिवार पहले ही जीत चुका है। रिची शहर में एक नवागंतुक केली के साथ फ्लर्ट करता है और अपने माता-पिता द्वारा उसे मना करने के प्रयासों के बावजूद दौड़ में भाग लेने के लिए दृढ़ संकल्पित है। अपने धमकाने वाले सहपाठी रिले, जो उसकी बेल चुरा लेता है, द्वारा पीटा गया। रिची पोस्टकार्ड और जिम के एक पत्र से परेशान है। वह चोरी की कार में शहर छोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन रिक्स द्वारा उसे वश में कर लिया जाता है। इस बीच एक किसान एक क्षीण लाश को एक बिजूका में बदल देता है, जिसके सिर पर नक्काशीदार कद्दू होता है और शरीर के अंदर कैंडी सिल देता है, इससे पहले कि वह सॉटूथ जैक के रूप में उभरे। जैसा कि परंपरा है, शहर के लड़कों को उनके कमरों में बंद कर दिया जाता है और तीन दिनों तक भूखा रखा जाता है, जब तक कि उन्हें हैलोवीन पर खुला नहीं छोड़ दिया जाता। वे मुखौटे और अस्थायी हथियारों के साथ सड़कों पर निकलते हैं। रिची अपने दोस्तों मिच, बड और चार्ली के साथ सॉटूथ जैक का मकई के खेत में पीछा करते हुए रन में शामिल होने के लिए चुपचाप निकलता है। जीव चार्ली और मिच को मार देता है, लेकिन रिची को भागने देता है।
रिची को केली मिलती है, जो खुद शिकार में शामिल हो गई है और सदमे में डूबा बड़ वापस शहर की ओर भाग जाता है। उसके माता पिता ने उसे अंदर जाने से मना कर दिया और वह तूफानी तहखाने में छिपे लड़कों के एक समूह से विनती करता है, लेकिन सॉटूथ जैक आता है और बड़ और अन्य को मार डालता है। रिची और केली ने रिक्स के घर और उसकी गश्ती कार से एक हैंडगन चुरा ली, जबकि तेजी से बढ़ते जंगली लड़के शहरवासियों और एक दूसरे को लूटना और मारना शुरू कर देते हैं। रिले द्वारा उकसाए जाने पर केली ने उसे बेहोश कर दिया और रिची ने उसकी बेल्ट बकल वापस ले ली। रिक्स रिची और केली को शहर के केंद्र में ले जाने के लिए अपनी कार के रेडियो का उपयोग करता है, जहां उन्हें सॉटूथ जैक मिलता है। प्राणी को गोली मारने की तैयारी करते हुए रिची उसके मेल खाते बेल्ट बकल को पहचानता है और उसे पता चलता है कि इस साल का सॉटूथ जैक जिम है। प्राणी भाग जाता है और रिची और केली उसकी मां डोना से भिड़ते हैं, यह निष्कर्ष निकालते हुए कि उसने जिम के पोस्टकार्ड और पत्र लिखे हैं। अपराध बोध से अभिभूत होकर डोना ने अपनी गर्दन पर चाकू मार लिया। पूरे शहर में रिक्स ने रिची के पिता डैन को चेतावनी दी कि शहर की बर्बादी को रोकने के लिए दौड़ पूरी होनी चाहिए। रिची और केली चर्च पहुंचते हैं, जहां डैन शहर के अभिशाप का खुलासा करता है। रिक्स और हार्वेस्टर्स गिल्ड किसी को भी जाने से रोकते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि हर साल सॉटूथ जैक को रोक दिया जाता है, जबकि नया विजेता अगले वर्ष के प्राणी में बदल जाता है। रिची अनुष्ठान को समाप्त करने के लिए सॉटूथ जैक को चर्च में ले जाता है, लेकिन रिक्स रिले के साथ आता है, जो सॉटूथ जैक को गोली मार देता है। रिची ने रिले को बंदूक की नोक पर पकड़ रखा है, लेकिन सॉटूथ जैक संकेत देता है कि वह चाहता है कि रिची उसे मार डाले और रिची अपने भाई को सिर पर गोली मारकर खत्म कर देता है। शहर के जश्न के बीच रिची और केली एक साथ भागने के लिए सहमत हो जाते हैं और वह उसे बंदूक थमा देती है। अपनी जीत से प्रसन्न होकर रिची केली से मिलने के लिए अपनी नई कार ले जाता है, लेकिन केली के छिपने पर रिक्स ने उन्हें रोक दिया। बिजूका के खेत में ले जाकर रिची ने पहले गोली चलाई और रिक्स को मार डाला, लेकिन किसान ने घात लगाकर हमला किया और उसे जिंदा दफना दिया। डैन के आग्रह पर तबाह केली रिची की कार में शहर से भाग जाता है। अगले वर्ष जैसे ही रिची का शरीर सॉटूथ जैक में बदल गया, डैन हस्तक्षेप करता है, किसान की हत्या कर देता है और उसके नए बेटे से शहर से बदला लेने का आग्रह करता है।